अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो भाई पिटारा सुबह में उठती है, नाश्ता वाश्ता करती है, फिर अपने कपड़े निकालती है, तैयार होती है, शीशे के सामने खड़े रह के ऊपर के नीचे तलक के अपने आप को पूरा, अपने आप की नुमाइश करती है, अपने आप को पूरा दिखाती है। उसके बाद में फिर पूरा दिन एकदम अच्छे से हंसती है, दांत दिखा दिखा के हंसती है। गोचू भी अच्छे से पूरा पूरा सपोर्ट करता है, पूरे वीडियो में पूरा सपोर्ट करता है। और उसके बाद में जब शाम को रोना धोना डालती है, तो ये जो पूरे दिन की रूटीन थी पिटारा, उसमें कहीं से भी तेरे चेहरे से क्यों नहीं नजर आया कि कौसर को लेके तू टेंशन में है। चलो एंड में तूने ये बोल दी कि बच्चों के वजह से करना पड़ता है, लेकिन चलो बच्चों के वजह से तू शामिल हो गई, लेकिन वो जो तेरी खुशी थी, वो जो तुम लोगों ने इतना अच्छा सेलिब्रेट किए, खाए पिए, इतना सब किए, तो तब तक के तेरे चेहरे पे क्यों नहीं नजर आया? क्योंकि टेंशन जो चीज़ है ना, वो चेहरे पे कुछ भी हो नजर आ ही जाता है। तो यहाँ पे इससे पता चलता है कि पिटारा पूरा वीडियो बने तलक के ना तेरे दिमाग में है ना ये वाला कंटेंट था ही नहीं। तूने एंड में सोची कि इतना तो कुछ बना नहीं है और वीडियो की लेंथ भी छोटी है, तो क्यों ना मैं बैठ के सिंपैथी वाला कुछ ना कुछ बकवास कर दूं और फिर मैं इस तरह का टाइटल थंबनेल लगा दूं। अब कौसर के नाम से लगाऊंगी तो व्यूज़ तो आएंगे, वरना तो लोग तेरी मजाक उड़ाते कि इतना सब की फिर भी व्यूज़ नहीं आए। अब देखो कौसर ये वीडियो में थी नहीं ना, अब Babar ही लोग ही थे खाली, यही घर वाले थे, तो इसको व्यूज़ तो आने नहीं थे, क्योंकि कौसर रहती ना अगर तो व्यूज़ ज़रूर आते। अब कौसर क्यों नहीं आई? हो सकता है वो गांव चली गई होंगी एक आध दो दिन के लिए, या हो सकता है उसकी तबीयत ठीक नहीं होंगी, या जो भी रीज़न हो। और अगर सच में वो गोंचू की वाइफ नहीं है तो हो सकता है इसका हस्बैंड की छुट्टी होंगी, तो वो वजह से वो नहीं आ पाई होंगी। तो इसके लिए फिर इसने देखी कि भाई कौसर तो आ नहीं पा रही है, व्यूज़ तो कौसर के बिना आएंगे नहीं, तो इसने बैठ के फिर पूरा मुंह से ना इसने वही कर दिया, आप लोग समझ गए ना, एंड में बैठ के। तो पिटारा तेरी सारी वीडियो से ना पता चल रहा है कि तूने सिर्फ और सिर्फ है ना सोच समझ के ना बाद में ये ड्रामा की है, बाद में तेरे दिमाग में आया है कि मैं ये करती हूँ। पूरी वीडियो बनाए तलक के ना तेरे दिमाग में मेरे को नहीं लगता है कि ये कंटेंट था जो तूने एंड में की थी। वैसे पिटारा तू अपने आप को बहुत अच्छा शो करवाती है, और तूने जो ये न, तेरी जो काम वाली है अनीता, इसके बच्चों को जो तू तीन दिन से दिखा रही है सिर्फ और सिर्फ इसके लिए कि देखो मैं कितनी अच्छी हूँ, मैं इनके लिए गिफ्ट लेके आई, मैं इनके लिए टी शर्ट भी लेके आई, मैं रात को गई थी ना शॉपिंग करने तो मैंने इनके लिए कपड़े लेके आई, वो वजह से तू अनीता के बच्चों को दिखा रही थी ना। और वो साफ नज़र भी आ रहा था कि उनको दिखाने का मकसद क्या है, कि तू उनके कपड़े खोल खोल के तो दिखाई नहीं कि देखो मैंने अनीता के बच्चों के लिए भी लेकर आई हूँ, तो तूने क्या की उनको वीडियो में ले ली ताकि लोगों को दिखाई दे दे। अगर तू इतनी अच्छी होती ना पिटारा, तो वो जो केक काटने का ड्रामा जब तुम लोग कर रहे थे ना, वो टाइम पे अनीता के बच्चे उधर ही होते, जो बिल्कुल भी केक काटने वाले फ्रेम में नजर ही नहीं आए। क्यों? क्योंकि तेरी बेइज्जती हो जाती है ना, बेशरम के तरह खुद ही केक काट रही है, जबकि बच्चों को देना चाहिए था। उन गरीब बच्चों को देती तो शायद तेरी इज्जत और ज़्यादा बढ़ जाती, जो कि कौड़ी की भी नहीं है, वो थोड़ी सी बढ़ जाती कि चलो उन गरीब बच्चों से केक कटवाई। लेकिन नहीं, गरीब बच्चों को छोड़ो भाई, तू तूने तो तेरे ही बच्चों से केक नहीं कटवाई। इतनी तो तू कोई महान अपने आप को पता नहीं कौन सी सुपरस्टार समझती है, तेरे को लगता है कि ये सारे काम तेरे को ही करना चाहिए। जो काम करना चाहिए वो तो करती नहीं है, घर का कोई काम नहीं करना, बच्चों का ध्यान नहीं रखना, ये सब काम में तेरे को आगे आगे रहना रहता है। ऐसा लगता है पता नहीं क्या तूने कौन सा ऐसे दुनिया पहाड़ तोड़ दिए कि तेरे को इतनी इम्पोर्टेंस मिले। अनीता के कपड़े आप लोग देख लेना, क्यों उसके लिए तरस नहीं आया तुझे? उसके लिए भी तो था ना आज़ादी का दिन, उसको भी कपड़े दिला देती, इतनी अच्छी थी। अरे पिटारा, खाली ये बोलने से कि मेरा दिल बहुत अच्छा है, मेरा दिल बहुत सॉफ्ट है, हो नहीं जाता। दिखता है वो लोगों को, बातों से नजर आता है, हरकतों से पता चलता है। अच्छा, इसकी एक और बात, ये जो पेंटिंग कर रही थी, सारों के मुंह पे इसने पेंटिंग की, और जब इसकी बारी आई कि गोचू करने वाला था तो इसने नहीं करने दी, बोले वो अच्छा नहीं बना रहा है। यहाँ से भी आप लोगों को पता चलता है कि जो इसको अच्छा लगता है ना गोचू वही करता है, जो इसको चाहिए ना गोचू हो या कौसर हो, उन लोग वही करते। अगर के दो घंटा गोचू जाके कौसर के घर पे बैठ के मिन्नतें तरले करके आया था और वो नहीं आई, मीन्स के मियाँ बीबी का फिर झगड़ा हुआ होगा। लेकिन घोंचू का मुंह देख के आप लोगों को कहीं पे भी लगा कि घोंचू इतना सी भी टेंशन में है? बिल्कुल भी नहीं लगा ना, क्योंकि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है ना। हो सकता है कि कौसर इसी के घर में हो, इसने फ्रेम में ली नहीं आएंगी इसको, ताकि सिंपैथी लूं, उसको गंदा करना होगा, टाइटल लगाना होगा, तो उसने नहीं ली होंगी फ्रेम में। वैसे भी ये जब यारों को छुपा लेती है, रिश्तेदारों को छुपा लेती है, तो अगर कौसर और एक बच्चे को छुपाने के लिए कौन सी मेहनत लगेंगी? याद नहीं है डीडी और रुबीना आए थे तो कैसे पता चला कि उन लोग इसके घर में हैं? जब रुबीना ने वीडियो डाली, डीडी दल्ले ने वीडियो डाला था ना, तो पता चला था। इसकी वीडियो से बिल्कुल भी नहीं पता चला कि उन लोग इसके घर में हैं। तो कौसर को भी हो सकता है घर में रख के छुपा ली होंगी और बोल दी कौसर आई नहीं मेरे बुलाने पे, मक्कार औरत। एक बात पे और गौर करना, ये है ना, जब भी कुछ रहता है या डेली भी ये अपने कपड़े पूरे फैला के दिखाती है, रख के बेड के ऊपर, ये है मेरे कपड़े, ये मैं पहनने वाली हूँ। फिर पहन लेती है तो पूरा नीचे से ऊपर तलक के अपने आप की नुमाइश करके दिखाती है। क्यों ये कभी घोंचू के कपड़े नहीं दिखाती है?
यहाँ तक लग के चलो तैयबा और आयत के भी कभी कभार दिखाई देती है, लेकिन घोंचू के कपड़े बिल्कुल भी नहीं दिखाती है। तो यहीं से पता चलता है कि पिटारा को लगता है ना कि कंटेंट मैं हूँ, मेरे को लोग देखने आते हैं, मैं इम्पोर्टेंस हूँ। नहीं पिटारा, तो बिल्कुल भी नहीं है। लोग है ना देखने आते हैं कि घोंचू तेरे साथ में कितना ज़्यादा टॉर्चर की लाइफ जी रहा है, मतलब वो तेरे को कितना टॉर्चर कर रहा है, वो तेरी बात नहीं सुनता है, वो तेरे को प्यार नहीं करता है। जो जो तूने कहानियाँ बताई थी ना शुरू में, लोग वो देखने आते हैं। जो तूने कौसर की एक इमेज बताई थी ना, कौसर बहुत ज़्यादा ख़राब औरत है, बहुत गंदी औरत है, वो लोग देखने आते हैं कि इसके मुंह पे गुस्सा कब देखने के लिए मिलेगा। लेकिन कमाल है, तीन साल होने को आ गया, बंदी के मुंह पे गुस्सा देखने के लिए नहीं मिला। तो यहाँ से है ना तू खुद है ना अपने ही वीडियो से ना अपने आप को एक्सपोज करती है, लेकिन घोंचू का गुस्सा, कौसर का गुस्सा कहीं नहीं देखने मिला। मतलब कि तू झूठी साबित हुई कि तूने सारा के सारा झूठ बोली थी कि घोंचू एक अच्छा हस्बैंड नहीं है, उसने तेरे को धोखा दिया, तेरह साल मोहब्बत से शादी कर लिया। कौसर एक ऐसी औरत है जो तेरे बच्चों को प्यार नहीं करती है, वो तेरे से जलती है, तेरे से लड़ती है, तेरे साथ रहना नहीं चाहती। लख दी लानत पिटारा तेरे ऊपर। बाकी जब घोंचू के कपड़े की बात आई तो बोलती है आपने बोला था ना आपके पार्ट में पास में वाइट शर्ट है, आपने बोला तो था। वाह पिटारा, रमजान के लिए लेने का याद था तुझे, लेकिन घोंचू के लिए नहीं। हालांकि देखो ये सारी चीजें है ना, ऐसा नहीं है कि बहुत भारी कपड़ा है तो महंगा मिला होगा, नहीं। और लास्ट पॉइंट पे जाते हैं ना जब ऐसी कोई चीजें लेने, क्योंकि ये सारी चीजें वही टाइम पे खाली काम आती है, फिर अगले साल। तो लोग है ना जब एकदम एंड टाइम पे लेने जाते हैं ना तो बहुत सस्ता मिल जाता है, लोग आधे भाव में बेच के चले जाते हैं। तो एक घोंचू के लिए भी अगर टी शर्ट ले लेती तो कितनी गरीब हो जाती। जब मलेशिया जा रहे थे तभी भी इसने घोंचू की कोई शॉपिंग नहीं की, और अभी भी देख लो एक शर्ट घोंचू के लिए नहीं लाया गया। रमजान के लिए ले ली लेकिन घोंचू के लिए नहीं। और लोग बोलते हैं कि घोंचू है ना इसको लूटता है, घोंचू इसका साथ नहीं देता, सपोर्ट नहीं करता, और घोंचू बहुत खराब है, बहुत गंदा है, बहुत बुरा है। कमाल है भाई, मुझे तो हंसी आती है उन लोगों के ऊपर। बाकी इतने बच्चों को भी खुद तैयार नहीं की, जाहिर सी बात है हलीमा है वहाँ पे, कौसर है, अनीता है, तो उन लोग ही ने इसके बच्चों को तैयार किए होंगे। और पिटारा जब मलेशिया में थी तो पूरी बिना कपड़ों के घूम रही थी, फिर यहाँ पे आई तो दो दिन तलक के औकात दिखाई बिना सर पे दुपट्टा लिए, फिर एक दिन दुपट्टा लिया, आज फिर से इसका दुपट्टा उतर गया। तो आप लोगों को नहीं लगता इसके ऊपर थोड़ी सी आवाज़ उठानी चाहिए सबको कि पिटारा या तो हमेशा के लिए दुपट्टा सर से उतार दे या तो फिर हमेशा के लिए पहन, लेकिन इसके ऊपर कोई बात नहीं करता है ना। तो इसके ऊपर ना बात करना चाहिए कि ये जो पर्दा है या दुपट्टा है ना, ये कोई खेल की चीज़ नहीं है जो अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से यूज़ करती है। तो शर्म कर पिटारा, या तो ना दुपट्टा हमेशा के लिए छोड़ देते को दो दिन लोग बोलेंगे फिर छोड़ देंगे, ठीक है। लेकिन ये जो तू ड्रामे करती है ना, तो खुद जानबूझ के दिखाती है कि तू कितनी गिरी हुई माँ ने ना तेरी तरबियत की है।
अच्छा, आप लोगों ने देखा होगा कि गोंचू घर में बहुत सारे काम करता है, जैसे सफाइयाँ करना, लहसुन छीलना और भी बहुत सारे काम करता है। क्या आप लोगों को वहाँ पे पिटारा कहीं पे भी नज़र आती है? पिटारा जो दिखावे के लिए काम करती है, जैसे कि उसकी कन्वीनियंस के हिसाब से कभी वो आ, कुछ सजा रही होती है, डेकोरेट कर रही होती है, या कभी वो आ, रूम में अकेली बैठी होती है। आप लोगों ने देखा होगा कि वहाँ पे घोंचू जाके लेटा पड़ा है, या वहाँ पे घोंचू जाके मतलब आराम कर रहा है, या उसके रूम में घुसा है, मतलब एक आध दो बार के अलावा, वरना तो बच्चे रहते हैं ना तभी ही गोंचू इसके रूम में नजर आता है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर आप लोगों ने देखा होगा कि डेकोरेशन करना है या कोई काम करना है, अगर पिटारा कर रही है तो वहाँ रमज़ान रहता है, रमज़ान रहेगा तो वहाँ पिटारा भी रहेंगी, मतलब रमज़ान अगर काम कर रहा रहेगा तो। लेकिन गोंचू के साथ में पिटारा कभी भी नहीं नज़र आती है। दूसरी बात कि ये अकेली भी रूम में रहती है ना तो रमज़ान वहाँ पे जूस वगैरह लेके पहुँच जाता है, लेकिन घोंचू को मैंने नहीं देखी कि ये दरवाज़ा बंद करके रूम में बैठी है और घोंचू वहाँ पे पहुँचा होगा, वो बेड पे जाके लेट गया होगा, आराम कर रहा होगा, बिल्कुल भी नहीं। तो ये कौन सा रिश्ता है और ये इतनी फ्रीडम रमज़ान को क्यों मिली हुई है? पिटारा को रमज़ान का साथ इतना क्यों अच्छा लगता है? यही सारा कुछ हर मर्द के साथ में इसका था, और फिर बाद में क्या क्या कांड निकल के आए वो देख लो आप लोग। तो यहाँ पे समझ नहीं आता है कि हस्बैंड रमजान है या घोंचू है। और पिटारा जो इतना लेक्चर दे रही थी ना, तैयारी नहीं हो पाई थी, हमने एक दिन पहले तैयारी शुरू की, हो गया, हमें तो लगा था हो ही नहीं पाएगा, रहने दे ये तेरे लेक्चर। ईद है ना सबसे बड़ा त्यौहार रहता है, ठीक है, और ईद मिलाद हो गया, ये सब त्यौहार बहुत ज़्यादा ये रहते हैं। इसमें तूने क्या तैयारी की? हाँ, अभी जो मुहर्रम गया है, ये मुहर्रम तूने कैसे मनाई? वो सब टाइम पे क्या तेरी बत्ती गुल हो जाती है? वो टाइम पे क्यों नहीं मनाती है तू? त्यौहार क्यों नहीं मनाती है? अभी तू ऐसे जता रही है, पता नहीं तूने डेगो बना के गरीबों को खाना खिला दी हो। भाई तुझे मेकअप करना था, रमजान ने वो फ्लैग वहां पे लगा दिया, खत्म हो गई। ऐसी कौन सी तैयारी तूने कर ली जो इतना ज्यादा बोल रही है कि हमने तो एक दिन में तैयारी कर ली, और वो भी तू करेंगी? तू रमजान को पूछ रही है ये कहाँ से लेके आए, वो कहाँ से लेके आए, तो तूने कौन सी तैयारी की जो बोल रही है एक दिन में हो गई? शर्म कर ले पिटारा, तेरे को बातें करने से पहले ना शर्म आनी चाहिए कि ऑर्डर देने से ना तैयारी नहीं हो जाती है। जो कर रहे हैं, जो भाग दौड़ कर रहे हैं ना, जो मेहनत कर रहे हैं, तैयारी वो लोगों ने की है, तूने की क्या है जो इतना ज्यादा बोल रही है? अच्छा, ये जो बता रही है ये बैच पिछ, पिछले साल का है, ये पिछले साल का है, वो पिछले साल का है। अच्छा पिटारा, कितना झूठ बोलती है तू, बड़ी बड़ी चीजें। जब इसको वहां पे वो एक ड्रामा करना था मलिकाए का, तो जब भी आप लोगों ने देखा होगा कि इसकी अभी जो रिसेंटली इसको जो गिफ्ट आए हुए थे मीटअप पे, वो सारे सामान ही इसको नहीं मिल रहे थे। वो अनीता ने यहाँ वहाँ से ढूंढ ढूंढ के ढूंढ ढूंढ के निकाली थी। आप लोगों को क्या लगता है इतना सी बैच ये संभाल के रखी होंगी?
ये एक रात पहले जो गई थी शॉपिंग करने तब लेकर आई है ये ये चूड़ियाँ हो गई, ये बैच हो गया, ये कपड़े वगैरह सब ये लेकर आई है। और बोल क्या रही है, पिछले साल का है ये, सब पिछले साल का पड़ा हुआ है। लख दी लानत पिटारा तेरे झूठ के ऊपर। इतनी सारी चीजें वो कहाँ गई, ट्रेडमिल कहाँ गई, ड्रोन कैमरा कहाँ गया, हाँ वो फुट मसाजर कहाँ गया, एयर फ्रायर कहाँ गया, हाँ वो सब चीजों का होश है तुझे? इतनी महंगी महंगी चीजें ला के तू उनको कूड़े की तरह फेंक देती है और इतना सी बैच तू संभाल के रखेंगी। अरे पिटारा, झूठ बोलने से पहले ना अपने आप के अंदर झांक लिया कर कि लोग है ना तेरे ऊपर कितने सवाल उठाएंगे कि तू आई बड़ी अपने आप को एक बहुत अच्छी लेडी बताने के लिए कि देखो मैं इतनी सी चीजें संभाल के रखती हूँ। बेशरम कहीं की। अब बताओ ये जो इतने एयर फ्रायर ली थी, जो बोल रही थी कि मेरा वजन कम करना है, मुझे अभी के अभी लेके दो, नहीं तो जाके जीन्स चेंज करके आओ। आज तलक के एक डिश इसने बनाई उसके अंदर नहीं बनाई ना। इस मैंने वही टाइम पे आप लोगों को क्या बोली थी, ये लेके तो आ रही है लेकिन ये यूज नहीं करेंगी, बाद में पता भी नहीं चलेगा कि वो एयर फ्रायर गया किधर। और देख लो आज पता ही नहीं चलता है। ओवन लेके आई थी जाके, क्या बनाती है इसके अंदर? जब नया लेकर आई थी तो एक बार यूज की। गोंचू को बोल रही है मुझे नहीं आता है, आके इसका ये बटन सेट करो, आके चालू करके दिखाओ, उसके बाद में यूज की। और इसको लोग हेल्प करते हैं, इसको लोग आगे बढ़ाना चाहते हैं, जो पैसों की माँ बहन कर रही है। और बोल रही है मैंने इतना सी बैच है ना ये संभाल के रखी है, इधर पिटे मुंह तेरे मनूस। अच्छा यहाँ पे आप लोग जो इसकी सी सी टी वी की ये जो टीवी पड़ी हुई है वहाँ पे देख सकते हो रात हो रही है। और भी आगे जो पिक्चर है उसमें भी देखना आप लोग, ये भी देखो। और आगे जो पिक्चर है इसके अंदर भी, ये टीवी के अंदर आप लोग देखना कि रात हो रही है और रात के टाइम पे ये औरत इंडिपेंडेंस डे मना रही है। मुझे समझ नहीं आता है कि भाई इतनी जो तू एक ये खुशी जता रही है कि हाँ देखो हमने ये दिन को, ये त्योहार को, ये आज़ादी के दिन को इतने अच्छे से मनाया है, तो पिटारा पूरा दिन तो तू गायब रहती है, सोई रहती है, चाहे ईद हो, चाहे आज़ादी का दिन हो, चाहे कुछ भी हो, पूरा दिन तू सोए रहती है। जब रात होती है तो तुम लोग कंटेंट के लिए सारा प्री प्लान ड्रामा करके ये जताते हो कि भाई हम कितने खुश हैं, हमने तैयारियां की, हमने ये किया वो किया। आधी रात को ही तेरा सब कुछ क्यों होता है? हुँ? आधी रात को ही तुझे रोजा खोलना होता है, आधी रात को ही तुझे ईद मनानी होती है, आधी रात को ही तुझे आज़ादी का दिन मनाना होता है। पूरा दिन तुम लोग सोए रहते हैं, शाम को उठते हैं, थोड़ी बहुत व्लॉगिंग शाम को करते हैं, फिर पूरा प्री प्लान जो केक काटना है और पूरा जो ड्रामा करना है वो रात को करते हैं तुम लोग। अब आप लोग खुद ही देख सकते हो, चाहे मलिका वाली वीडियो हो, चाहे कौसर के बच्चे का फेस रिवील हो, चाहे बीवी नंबर वन की वीडियो हो, चाहे ईद की वीडियो हो, हर एक वीडियो ये रात को बनाती है, चाहे रोज़ा खोलना हो, हर एक चीज़ रात के टाइम पे ये लोग पूरा प्री प्लान ड्रामा करते हैं। मतलब ये औरत है ना कोई भी चीज़ जैसे बोलते हैं ना एक डेली की रूटीन होती है, ईद वाले दिन सुबह में जल्दी उठे, सेवइयाँ बनाए, खाना बनाने की तैयारी किए, बच्चों को तैयार किए, घर की साफ सफाई, फिर नहा के नमाज पढ़ना, तैयार होना। जैसे मैं एक ही दिन का बता रही हूँ ईद का, बाकी हर एक चीज़ में इसी तरह से रूटीन होती है। तो इसकी वो सारी रूटीन कहीं पे भी नहीं नज़र आती है। ये सिर्फ और सिर्फ केक काट के दिखा देंगी कि देख लो भाई मैं बहुत खुश हूँ, तैयार होके दिखा देंगी कि हम लोग हस्बैंड से ईदी लेने बैठे हुए। इसको लगता है कि हमने है ना बहुत अच्छे से त्यौहार मना लिए। तो है ना पिटारा प्री प्लान ड्रामा देखने की है ना यहाँ पे किसी को ना शौक है और ना ही ज़रूरत है, ठीक है। अगर कि तेरे डेली रूटीन में ये सब हो रहा है ना तो दिखा, वरना है ना ड्रामे बहुत आते हैं, इंडियन ड्रामे, पाकिस्तानी ड्रामे, तो लोगों को ना तेरे फेक ड्रामे देखने का ना कोई शौक नहीं है, फालतू के ड्रामे देखने का, समझ आई। इतने मतलब बड़े बड़े दिन गए, जैसे कौसर को लेके बच्चा हुआ, छट्टी हुई, चिल्ला हुआ, इसने कभी भी केक नहीं मंगाई और इसको अभी केक याद आ गया। इससे पहले भी ये दिन बहुत गए लेकिन कभी केक नहीं मना मंगाई इसने। गोचू के बर्थडे के लिए इतनी बातें की थी, हम बर्थडे मनाएंगे, मैं याद रखूंगी ये कब पैदा हुए थे, ये वो। कहाँ गया भाई गोचू का बर्थडे? मन नहीं था तेरा तो नहीं मनाई, हो गया ड्रामा खत्म। और एक बात बता पिटारा, तू इतनी कोई बेशर्म है। ये जो Babar का बाप है, इसने तो बोला था कि मैं इसकी पूरी पोल पट्टियां खोल के रख दूंगा, अगर मैंने मुंह खोला तो ये कहीं मुंह दिखाने के लायक नहीं रहेंगी। देखो इतना इसने कोई जलील किया था और तू उसी को घर में लेके बैठी हुई है। तो तुम लोगों के अंदर शर्म नाम की बिल्कुल भी चीज़ नहीं है ना तेरे अंदर। इतनी कोई तू बेशर्म और घटिया औरत है। और इन लोगों की वजह से ही तेरे सपोर्टरों ने तेरी वजह से इन लोगों को गालियां दिए थे ना, तो कहाँ गई तेरी वो सेल्फ रिस्पेक्ट? हाँ, दूसरों से गालियां पड़वा के उनको तो तूने बुरा कर दी, लेकिन तू फिर से घुस गई। वो तेरे घर में बैठ के खाना खा रहा है और तेरे को शर्म नाम की चीज़ नहीं है। फिर आके इसको ना डायलॉग मारना होता है, खून के रिश्तों ने डस लिया। बेशरम, तूने खून के रिश्तों को कितना डसी है पहले वो तो देख। तूने तो खानदान के किसी मर्द को नहीं छोड़ी, चाहे फिर वो मामू का लड़का हो, चाहे ताया का हो, चाहे बहन का हो, किसी के लड़के को तूने नहीं छोड़ी। एंड में जाके तूने अपनी बहन के घर में भी डाका डाली। तो तू आई बड़ी के तेरे को रिश्ते डसेंगे, तू खुद नागन है, तू खुद जाके ना रिश्तों को डसती है, समझ आई। इतना छोटा तो नहीं है ना इनका टब्बर, इतना बड़ा इनका टब्बर है। क्यों इन लोगों को कोई शादी ब्याह में नहीं बुलाता है? क्यों मौत मैयत में इन लोग नहीं जाते हैं? हाँ, कभी आप लोगों ने देखा है, सुना है कि इनको कभी कहीं से इनविटेशन आया है या ये लोग कहीं मौत मैयत में जा रहे होंगे? कभी नहीं। क्यों? क्योंकि हर एक रिश्ते को ये औरत ने डस चुकी है। इसके लिए ना वो लोग इसको मुंह नहीं लगाते। इसकी हिस्ट्री है ना मेरी लाइफ में जाके सुनना, सब बताती हूँ मैं वहां पे कि ये किस तरह की जलील औरत है। तो ऐसी औरत से कौन रिश्ता रखना चाहेगा? यही घुसती है सबके अंदर और फिर बाद में बोलती है कि मुझे डस लिए, बेशरम कहीं की। बाकी बहुत जल्दी और भी बहुत तमाशे आने वाले हैं, बस रेडी रहना।
क्योंकि बेचारी के पास में कंटेंट नहीं है। कंटेंट के लिए कौसर से ज़्यादा अच्छा इसके पास में कोई चीज़ नहीं है, तो वो सारी चीज़ों को लेके ड्रामे तो ज़रूर करेंगी। खैर चले, आने वाले ड्रामे के लिए रेडी रहना और देखते हैं क्या क्या करती है। इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।